ओम नमो शिवाय दोस्तों, आज हम आपको महाशिवरात्रि पर किए जाने वाला एक बहुत ही सुंदर उपाय बताएँगे, जिसके करने से shighra Vivah के योग बन जाते हैं और साथ में एक बहुत ही सुंदर कथा भी सुनाएँगे। कथा के अनुसार एक समय की बात है, एक शिकारी था, वह जंगल में शिकार के लिए गया, लेकिन शिकार करते करते बहुत रात बीत गई। तो उसको लगा कि अब मेरे घर जाने का रास्ता तो मुझे नहीं मिल पाएगा तो वह एक पेड़ पर चढ़ गया और पेड़ पर उसने सोचा कि जंगली जानवरों से तो मैं बच जाऊँगा, लेकिन अगर मुझे नींद आ गई तो मैं पेड़ से नीचे गिर जाऊँगा और जिससे कि जंगली जानवर मुझे खा जाएँगे। इसीलिए उसने नींद से बचने के लिए कुछ उपाय सोचा। उपाय के द्वारा उसने उस पेड़ पर लगे हुए पत्तों को तोड़ना शुरू कर दिया और उन्हें धीरे धीरे नीचे गिराता रहा। वह पेड़ बेलपत्र का पेड़ था। बेलपत्र पर चढ़ाने का महत्व तो हम सभी जानते हैं। नीचे ही भगवान शिवलिंग थे और उसने अनजाने में पूरी रात बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाता रहा, जिससे सुबह होते ही भगवान शिव भगवान ने उसे दर्शन दिए और बोले, पुत्र, मैं तुम्हारी भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ। तुमने पूरी रात मेरे शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाए, मांगो क्या मांगते हो? शिकारी को तो यह सब कुछ ज्ञान ही नहीं था, वह कुछ न बोल पाया, लेकिन भगवान ने प्रसन्न होकर उसे मोक्ष प्रदान किया। इस प्रकार अनजाने में ही बेलपत्र चढ़ाने से उस शिकारी को मोक्ष प्राप्त हो गया। अगर महाशिवरात्रि के दिन बेलपत्र के कुछ उपाय किए जाएं तो इससे जातक का शुभ विवाह के योग बन जाते हैं। तो इस प्रकार जितनी भी व्यक्ति की उम्र है, वर या वधू, कोई भी, माना कि किसी की उम्र 25 वर्ष है, तो आप उसमें 25 बेलपत्र लीजिए। एक बेलपत्र में तीन पत्ते होते हैं, लेकिन इस बात का विशेष ध्यान रखें कोई पत्ता कटा फटा ना हो और ना खंडित हो, पत्ते साफ सुथरे होने चाहिए। तो इसमें तीन पत्तों का एक बेलपत्र बनता है, तो आप उन तीन पत्तों के थोड़े चमकीले भाग पर तीनों पत्तों पर चंदन से बिंदी लगाएं और उसे उल्टा करके भगवान शिव पर चढ़ाते रहें। आप उस पे चंदन वाले हिस्से को भगवान शिव के ऊपर चढ़ाएं और उल्टा हिस्सा ऊपर रखें। इस प्रकार आप अपनी उम्र के अनुसार उतने ही बेल पत्र भगवान शिव को अर्पित करें। लेकिन यह सब आपको प्रदोष काल में ही करना है, अर्थात संध्या समय पर ही करना है। और उसके बाद भगवान शिव की एक माला का भी जाप करें, जिसमें ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय, ओम नमो शिवाय, इस प्रकार 108 बार बोलें, जिससे कि एक माला पूरी हो जाती है। यह उपाय करने से व्यक्ति का शीघ्र ही विवाह के योग बन जाते हैं, लेकिन यह उपाय केवल महाशिवरात्रि की शाम के समय ही किया जाता है। अगर मित्रों आपको यह कहानी और उपाय अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके सभी कार्य पूर्ण हो चुके हैं तो जिस व्यक्ति को इस उपाय की आवश्यकता है आप उनके साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं। अगर मित्रों आपको यह सब जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय।